एक प्यासा आदमी एक कुएं के पास गया। वहां एक जवान और खूबसूरत औरत पानी भर रही थी। उस आदमी ने औरत से थोड़ा पानी पिलाने के लिए कहा। खुशी से उस औरत ने उसे पानी पिलाया। पानी पीने के बाद उस आदमी ने औरत से पूछा कि आप मुझे औरतों की त्रिया चरित्र के बारे में कुछ बता सकती हैं। इतना कहने पर वह औरत जोर जोर से चिल्लाने लगी, बचाओ बचाओ बचाओ। उसकी आवाज़ सुनकर गांव के लोग कुएं की तरफ दौड़ने लगे। तो उस आदमी ने कहा कि आप ऐसा क्यों कर रही हैं? उस औरत ने कहा, ताकि गांव वाले आए और आपको खूब पीटे और इतना पीटे कि आपके होश ठिकाने लग जाएं। यह बात सुनकर उस आदमी ने कहा, मुझे माफ करें, मैं तो आपको एक भली और इज्जतदार औरत समझ रहा था। तभी उस औरत ने कुएं के पास रखा मटके का सारा पानी अपने शरीर पर डाल लिया और अपने शरीर को पूरी तरह से भिगा डाला। इतने देर में गांव वाले भी कुएं के पास पहुंच गए। गांव वालों ने उस औरत से पूछा कि क्या हुआ। औरत ने कहा, मैं कुएं में गिर गई थी, इस भले आदमी ने मुझको बचा लिया। यदि यह आदमी यहाँ नहीं रहता तो आज मेरी जान चली जाती। गांव वालों ने उस आदमी की बहुत तारीफ की और उसको अपने कंधों पर उठा लिया, उसका खूब आदर सत्कार किया और उसको इनाम भी दिया। जब गांव वाले चले गए तो औरत ने उस आदमी से कहा कि अब समझ में आया औरतों का त्रिया चरित्र। अगर आप औरतों को दुख देंगे और उसे परेशान करेंगे तो वह आपका सुख चैन छीन लेगी, और अगर आप उसे खुश रखेंगे तो वह आपको मौत के मुंह से भी निकाल लेगी। आपकी इस विषय में क्या राय है, कमेंट कर बताएं। वीडियो को लाइक share करें, चैनल को subscribe करें। Thank you for watching.